अगर आप hari mirch ka Achar इस तरह मसाले वाला अचार बना लेते हैं तो आप चार रोटी के जगह आठ रोटी खा लेंगे। इतना टेस्टी बनता है, इतना चटकार बनता है दोस्तों, और इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। तो हेलो दोस्तों, Annpurna rasoi ghar में आप सभी का फिर से स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पे हम हरी मिर्च लिए हैं और इसका हम डंठल तोड़ करके साइड कर लेंगे इस तरह। सबसे पहले आप मिर्चा को क्या कीजिए, कपड़ा भिगा करके अच्छे से इसे पोंछ लीजिएगा। पोंछने के बाद क्या होगा, जितना भी मिर्चा के ऊपर जो हल्का सा धूल वगैरह माटी वगैरह बैठता है वो साफ़ हो जाएगा, क्योंकि मार्केट से आता है, कोई भी सब्जी हम लाते हैं तो उसे हम पानी से साफ़ करके ही बनाते हैं। तो हमें ध्यान रखना है, मिर्चा हो या कोई भी चीज़ हो, उसे आपको पानी से अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो मिर्चा को पानी से धोना नहीं है, कपड़ा भिगा करके आप पोंछ लीजिए। और इस तरह हम बीच से इसके मिर्चा को हम चीरा लगा करके ले लेंगे। दोनों साइड का जो मिर्चा का जो फरी है इसे हम अलग-अलग कर लेंगे, इसे ज्वाइंट नहीं रखेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह हमें रखना है। और ये जो हरी मिर्च है थोड़ी कम तीखे वाली है, आप थोड़ा ज़्यादा तीखा वाले भी ले सकते हैं या कम तीखे वाले भी ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि हल्का कम तीखा वाला ही हरी मिर्च हो, उससे अचार अच्छा बनता है। अब सारे मिर्चा को काट लिए, यहाँ पे हम गैस पे फ्राई पैन चढ़ा देंगे। और यहाँ पे एक बड़े चम्मच से हम पीला सरसों लिए, कोई भी आप सरसों ले लीजिए। और एक चम्मच से सौंफ रखेंगे, आधी छोटी चम्मच मेथी लिए हैं, आधी छोटी चम्मच अजवाइन लिए हैं और आधी छोटी चम्मच हम जीरा लिए हैं। और इसी में डाल देंगे हम लाल सूखी मिर्च। और यहाँ पे दोस्तों हम तीन लाल सूखी मिर्च डाले हैं, क्योंकि मिर्ची आगे भी हम डालेंगे इसमें, और मिर्ची में भी हल्का तीखा होता ही है। और एक लहसुन के गांठ को हमने छुड़ा करके ले लिए, उसके छिलके निकाल करके ले लिए हैं। और इसे हम हल्का सा भूनेंगे, ज़्यादा इसे हम काला नहीं करेंगे, बस जैसे ही चटकना शुरू हो जाएगा हम गैस को बंद कर देंगे। और दोस्तों अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं, लहसुन प्याज, तो आप लहसुन को हटा सकते हैं। अगर आप खाते हैं तो अचार में लहसुन ज़रूर लगाएं, उससे अचार का स्वाद अच्छा लगता है खाने में। तो अब सरसों चटकने लगा है तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसे हम एक दूसरे प्लेट में रख लेंगे। तो आप देख सकते हैं मसाले को हमने ज़्यादा झूर नहीं किए हैं। अब इन सारे मसालों को ठंडा होने देंगे और इसे हम जार में रख लेंगे और बढ़िया सा दरदरा पीस करके ले लेंगे। अगर आप hari mirch ka Achar ज़्यादा बना रहे हैं तो लहसुन को आप बाद में भूजे, पहले मसाले को भून करके पीस ले, उसके बाद आप लहसुन को भून करके पीसे। उससे क्या होता है, मसाला में चिपकता नहीं है। तो हम थोड़ा सा बना रहे हैं तो इसी की वजह से हम लहसुन को इसी में डाल दिए हैं साथ में। तो आप देख सकते हैं मसाले हल्का सा चिपचिपा सा हो गया है। तो आप लहसुन को अलग से ही पीसे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मसाले अच्छा से पीस चुका है और इसी तरह आपको मसालों को पीसना है। अब पीसे हुए मसाले को हम अचार के अंदर डाल देंगे, हरी मिर्च के अंदर डाल देंगे। और यहाँ पे ढक्कन में थोड़ा सा जार का ढक्कन में सटा है मसाला, तो उसे भी हम वेस्ट नहीं करेंगे, अच्छे से उसे भी निकाल करके ले लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक छोटे चम्मच से हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच से भी कम यहाँ पे हम लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं, क्योंकि सूखी मिर्च पहले भी डाले हैं और हरी मिर्च में भी तीखापन होता है।
और यहाँ पे हम आधी छोटी चम्मच लाल कश्मीरी मिर्ची पाउडर डालेंगे, जिससे कलर बढ़िया आएगा। अब यहाँ हरी मिर्च के टेस्ट बढ़ाने के लिए यहाँ पे हम एक चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे और एक बड़े चम्मच से हम नमक डाले हैं और यहाँ पे एक कलछुल में हम तेल को, सरसों तेल को गरम कर लिए हैं। अब इसे हम मसाले के ऊपर डाल देंगे हरी मिर्च के साथ और बढ़िया से इसे मिक्स करेंगे। तो दोस्तों, आप जब भी बना रहे hari mirch ka Achar तो आप थोड़ा सा तेल को हल्का सा गुनगुना करके डालें, जिससे क्या होगा, मसाले का जो कड़वापन है वो ख़त्म हो जाएगा और मसाला अचार में अच्छा से मिक्स हो जाएगा और इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है। और इससे क्या होता है, अगर आप स्टोर करके रखते हैं तो आपका hari mirch ka Achar ख़राब नहीं होगा और दो तीन महीना के लिए आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और नहीं कभी ख़राब होता है। इस तरह का hari mirch ka Achar लंबा चलता है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं सारे मसाले के साथ हमने हरी मिर्च को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसका जो कलर देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया सा आया है मसाले के साथ हरी मिर्च में। और यहाँ पे हम एक नींबू को काट करके ले लिए हैं और इसे हम इसका जो जूस होता है इसे गार करके ले लेंगे। तो नींबू का यहाँ पे हम आधा ही नींबू का यूज किए हैं क्योंकि हम इसमें आमचूर पाउडर भी डाले हैं। तो अब अचार को बढ़िया से मिक्स करते हुए आप देख सकते हैं इसका कलर कितना बढ़िया सा आया है। और इस तरह का अगर आप hari mirch ka Achar बनाते हैं तो आप दाल चावल के ऊपर भी खा सकते हैं, पूरी पराठे के साथ भी खा सकते हैं, या अगर खाने के साथ अचार ना हो तो मज़ा ही नहीं आता है दोस्तों। कोई भी चीज़ का अचार होना ही चाहिए खाने के साथ। तो आप इस तरह hari mirch ka Achar एक बार ज़रूर बनाएँ, जो कि बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और बनाना बहुत ही आसान है। तो 10 मिनट में आप इस तरह hari mirch ka Achar तैयार कर सकते हैं, जो कि जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। आप, आप देख सकते हैं, आपको हम एक अचार का फरी उठा करके दिखाते हैं। देखिए कितना बढ़िया सा बना है और बहुत ही ज़्यादा ये चटकार होता है और ज़्यादा इसमें तीखापन भी नहीं आता है क्योंकि इसमें आमचूर पाउडर डाला गया है और नींबू का रस भी डाला गया है। तो आप देख सकते हैं इसका बहुत ही अच्छे से अचार का फरी भी मसाला अच्छे से सेट हो गया है। अब इसे आप साफ़ सुथरा डब्बे में इसे आप स्टोर करके दो तीन महीने के लिए रख सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है, हम अपने घर में सब्जी बनाना नहीं चाहते हैं या सब्जी कभी-कभी नहीं होता है, तो हमें इस तरह का hari mirch ka Achar अगर आप एक बार बना लेते हैं तो आप जब चाहे तब आप इसमें से निकाल करके खा सकते हैं। अब यहाँ पे हमने एक कांच का डब्बा लिया है और डब्बे को अच्छे से धो करके सुखा करके ले लिए हैं। इस पे पानी नहीं रहना चाहिए, डब्बा सूखा होना चाहिए अच्छे से। अब इसमें हम डब्बे के अंदर हरी मिर्च को डाल देंगे, भर करके रख देंगे।
तो दोस्तों, आप भी इस तरह hari mirch ka Achar एक बार ज़रूर ट्राई करें, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। अगर आप इस तरह का hari mirch ka Achar बनाते हैं तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। और hari mirch ka Achar की वीडियो आप सभी को कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ दोस्तों। और सबसे अच्छी बात है दोस्तों कि आप इस hari mirch Achar को आप धूप में भी नहीं दिखाना चाहते हैं तो ऐसे भी आपका अचार तैयार हो जाएगा। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा बना है और आपको ना ही धूप में सुखाना होगा और ना ही आपको इसमें ज़्यादा मेहनत करना है, बस 10 मिनट में बना करके तैयार कर सकते हैं। और बहुत ही कम तेल में ये अचार बनकर तैयार होता है। अगर आप स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप अचार के ऊपर तक ले सरसों तेल को गर्म करके ठंडा करके इसमें डाल दें, जिससे अचार आपका लंबा चलेगा और ख़राब नहीं होगा। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की hari mirch की Achar आप सभी को अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।